इस वीडियो में mutual fund Model पोर्टफोलियो और स्टॉक Model पोर्टफोलियो का वीकली एनालिसिस तो रहेगा ही, उसके साथ साथ दो बहुत ही जबरदस्त अनाउंसमेंट आप लोगों के लिए लाया हूं जो मैं वीडियो के दौरान आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। देखिए, यहाँ पे Model पोर्टफोलियो के तहत mutual fund में एग्रेसिव रिस्क वाले, मॉडरेट रिस्क, कंजर्वेटिव और इंडेक्स फंड का चार Model पोर्टफोलियो आप लोगों के साथ डिजाइन किया गया था और रिसेंटली एक वीक हुआ है स्टॉक पोर्टफोलियो भी मैंने डिजाइन किया। तो चलिए क्विकली इसका अपडेट यानी हमारा वीकली परफॉर्मेंस देख लेते हैं। देखिए, निफ्टी का जो स्टार्ट होगा अभी, ये पिछले बार जब एंड हुआ था वही अभी स्टार्टिंग पॉइंट होगा, यानी 16,245 से वीक स्टार्ट किया था और उसके बाद जब क्लोजिंग हुआ इस वीक वो हुआ था आपका 16,630 में, ठीक है। वैसे ही मिड कैप में आपका 10,351 से शुरुआत हुआ था, ये मिड कैप 150 इंडेक्स है और 10,604 इसमें इंडेक्स खत्म हुआ है। तो देख सकते हैं दोनों में ही इंडेक्स लेवल में आपको पॉजिटिव रिटर्न मिला है, मिड कैप में भी और निफ्टी फिफ्टी में भी। ये सामग्रिक बाजार आपको दर्शाता है कि बाजार दो से ढाई परसेंट इस बार पॉजिटिव रिटर्न दिया है। आप यहाँ पे देख सकते हैं पॉजिटिव रिटर्न हुआ है। तो हमारा ये फंड का जो पोर्टफोलियो है, स्टॉक का पोर्टफोलियो है, वो कैसे परफॉर्म किया वो हम जानेंगे, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। अब हम जाते हैं हमारा पोर्टफोलियो में। आ, यहाँ पे हम मैं पोर्टफोलियो में जाता हूँ, माई इन्वेस्टमेंट, और इसका जो सीरीज का वीडियोस है वो आप जरूर ट्रैक कीजिएगा, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। पहले इंडेक्स फंड पोर्टफोलियो को देख लेते हैं। यहाँ पे देखिए मैं इस वीक का जो टाइम है वो दे दिया हूँ, सिक्स्थ से ट्वेल्व मार्च तक वो दे दिया हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए इस बार जो ये आप देख सकते हैं 2.5% रिटर्न हम लोगों को ये इंडेक्स फंड पोर्टफोलियो में मिला। कौन सा फंड है मैं बताऊंगा, ये देख लेते हैं पहले, और क्या ट्रांजैक्शंस हुआ है वो मैं दिखा देता हूं। आप जानते हैं जो लोग नए हैं, मतलब दस हजार रुपए हम लोग हर मंथ का पहले जो बिजनेस डे है उसमें हम लोग एसआईपी करते हैं। देखिए यहाँ पे सेकेंड मार्च को, फर्स्ट मार्च शायद हॉलीडेज था, आ, तो उसके लिए सेकेंड मार्च को जो बिजनेस फर्स्ट मंथ का बिजनेस डे होता है वहां पे ये रेशियो में आपका अमाउंट देख सकते हैं। ये रेशियो में चारों फंड में निवेश हुआ है। इसके पीछे, ये रेशियो के पीछे कारण क्या है वो मैं पहले सीरीज का जो पहला वीडियो है उसमें मैंने एक्सप्लेन किया हूं, ठीक है। तो 2.5% is good. अब देख लेते हैं कौन-कौन सा फंड है, मैं आप लोगों के लिए जूम कर देता हूं।
और तो देखिए ये चारों फंड है, Axis Nifty 100, ICICI small cap index fund, Nippon Nifty 50 150 और यूटीआई 200 मोमेंटम 30 इंडेक्स फंड। लेकिन इसमें एलोकेशन कम है, सब कुछ एलोकेशन का खेल है, ठीक है। देखिए 2.5% हमें मिला है, जो कि देख सकते हैं आप, जो निफ्टी और मिड कैप निफ्टी दोनों से ही ज्यादा है कंपैरेटिवली, ठीक है। तो ये एलोकेशन का खेल है, जो एलोकेशन हमें ठीक-ठाक रखना है उस हिसाब से। तो ये 2.5 हमें इंडेक्स फंड से मिला, जो कि मतलब मेरे हिसाब से तो बहुत अच्छा माना जाएगा, क्योंकि आप ओवरऑल निफ्टी और मिड कैप को आउट परफॉर्म कर रहे हैं थियोरिटिकली। हाँ, तो ये बहुत अच्छा परफॉर्मेंस है, फंड का अच्छा परफॉर्मेंस है। तो चलिए अभी आ जाते हैं जो मो मतलब मोस्ट अवेटेड, मेरा तो पर्सनल मॉडरेट रिस्क वाले अ, अ, जो है फंड पर अ, अच्छा लगता है। एग्रेसिव वालों के लिए देख लेते हैं, उसके बाद में कंजर्वेटिव भी देखूंगा, ऐसे चलेंगे। चलिए तो आ जाते हैं हमारे नेक्स्ट फंड में, नेक्स्ट एग्रेसिव पोर्टफोलियो में। ये बहुत इंटरेस्टिंग रहेगा। आ थ्री परसेंट, गुड गुड। देखिए मैं भी पहले बार भी सुबह सुबह वीडियो बना रहा हूँ, पहले आपके साथ ये पहले ही मैं देख रहा हूँ। तो थ्री परसेंट जो है, three percent is not bad. और मैं आप लोगों को ये फंड दिखा देता हूँ। देखिए यहाँ पे एक्सिस मल्टी कैप फंड है, Canara Robeco small cap fund है, पीजीआईएम मिड कैप है और पराग पारिख टैक्स सेवर फंड है। एक बात मैं बोल लूँ यहाँ पे, आप लोग अगर कोई किसी के पास पराग पारिख फ्लेक्सी कैप फंड है, it is well and good. अच्छा, मैं बोल रहा हूँ फंड का नाम जान के ही इसको कुछ मतलब आप रिलेट इससे रेफरेंस मत निकालिए, इसके पीछे लॉजिक क्या था वो मैं एक्सप्लेन किया हूँ वीडियोस में, वो सब आपको जानना चाहिए, ठीक है। तो थ्री परसेंट इसको अपडेट कर देता हूँ एग्रेसिव पोर्टफोलियो में थ्री पॉइंट ज़ीरो, ओके। तो देखिए अभी एग्रेसिव जो है, पिछले बार अगर आप देखेंगे वो नेगेटिव में था, तो इस, इस बार ये टोटल आ, मतलब अभी तो ये आउट परफॉर्म किया है, अभी कम्युलेटिव कितना होता है यानी पूरा मंथ में कितना रिटर्न रहता है उसका भी डैशबोर्ड मैं बनाऊंगा, जहां पे मंथली टोटल कैसे परफॉर्मेंस हुआ वो भी आप देख पाएंगे। क्योंकि ये जस्ट वीकली जो पोर्टफोलियो ट्रैक आप लोगों के साथ कर रहा हूं वो सिर्फ ही सिर्फ एक दो वीक ही हुआ है, तो इसके लिए पूरा डेटा नहीं है। मार्च का जब एंड रहेगा तो मार्च का फुल आपका कैसे परफॉर्म हुआ, हुआ हर एक कैटेगरी का वो मैं दिखाऊंगा, तो आपको फिर मंथली ओवरव्यू मिलेगा, ऐसा हम जाएंगे, ठीक है। तो थ्री परसेंट एग्रेसिव। अभी चले आते हैं हमारा कंजर्वेटिव पर इसमें। अच्छा, इसका भी अगर ट्रांजैक्शंस आप देखना चाहते हैं वो भी देख सकते हैं। ये देखिए, ये फरवरी का, ये मार्च का ट्रांजैक्शन है एस आई पी का, और ये उसका अमाउंट और आपका एलोकेशन जो हमने किए थे उसका लॉजिक मैं बार-बार बोल रहा हूं, पहला जो वीडियो है वो जरूर देख लीजिएगा। अब आ जाते हैं, एग्रेसिव हो गया, अब आ जाते हैं हमारा कंजर्वेटिव पोर्टफोलियो में।
चलिए कंजर्वेटिव पोर्टफोलियो थोड़ा सा अपडेट, हाँ नहीं अपडेट नहीं हुआ, वेट ये घूम रहा है। तो इसके लिए मैं एक बात आप लोगों के साथ शेयर करना चाहता हूं कि जो लोग थोड़ा सा नए हैं, देखिए आप लोगों को ये चीज़ दिखाई देगा, मतलब मैं जो ये रेड कलर का जो मार्क करता हूं, जो मेरा mutual fund और स्टॉक का जो जॉइंट ये रहता है या mutual fund Model पोर्टफोलियो का अपडेट्स रहता है, उसमें मैं रेड बॉक्स करके उसमें नंबरिंग रहता है। ये जैसे वीडियो नंबर वन था, वीडियो नंबर टू, ये वीडियो में मैं टू लिख दूंगा, ऐसा ये देख के ही आप फटाक से समझ जाएंगे। अगर मैं कुछ रीबैलेंसिंग कर रहा हूँ पोर्टफोलियो में, Model पोर्टफोलियो में कुछ चेंज कर रहा हूँ, तो ये वाला सिंबल मैं यूज करने वाला हूँ, उसको आप देखना ही है रेड में। और स्टॉक का जो प्योरली स्टॉक पोर्टफोलियो का जो आता है वो आपका ब्लू में आपका बॉक्स रहेगा, उसके अंदर वीडियो का नंबर रहेगा, तो आपका सीरीज भी पता चलेगा तो इसके बाद कौन सा वीडियो है, और ब्लू कलर देख के ही आपको पता चल जाएगा ब्लू बॉक्स के ये स्टॉक पोर्टफोलियो रीबैलेंसिंग या स्टॉक पोर्टफोलियो के ऊपर अपडेट का वीडियो है, ठीक है। अब देखते हैं अभी रिफ्रेश हुआ है कि नहीं। हाँ हो गया है, थोड़ा सा इंटरनेट स्लो है शायद। हाँ देखिए कंजर्वेटिव पोर्टफोलियो में 0.8% आपका इस वीक में मुनाफा हुआ है, ठीक है, it's okay. तो 0.8% मैं अपडेट कर देता हूं यहाँ पे, कंजर्वेटिव 0.8, ओके। तो 0.8 कंजर्वेटिव है तो थोड़ा सा धीरे ही चलेगा, it's okay. वो देख लेते हैं आपका ओवरव्यू, कौन कौन सा फंड है कंजर्वेटिव पोर्टफोलियो में। Canara Robeco equity hybrid, ICICI Pru all season bond, ये डायनामिक बॉन्ड फंड जैसा है, नावी निफ्टी इंडेक्स फंड रखा हूं और पराग पारिख कंजर्वेटिव हाइब्रिड फंड। और यहाँ पे एक बोल दूं, अगर आप लोग सुपर कंजर्वेटिव है तो ये दो फंड में अगर एलोकेशन थोड़ा सा कम रख सकते हैं। ये दो प्योर मतलब इक्विटी बेस्ड फंड है, इसमें आप एलोकेशन कम कर दीजिएगा, ठीक है। वो मैं आपका पहले वीडियो में भी, फर्स्ट वीडियो में भी बताया हूं। ट्रांजैक्शन देख लेंगे, सेम टाइप का ही आपका रहेगा जो आपका सेकेंड मार्च, मार्च का पहला बिजनेस डे में आपका इस ट्वेंटी फाइव परसेंट ईच में एलोकेशन है, उस हिसाब से किया हूं, ठीक है। अब आ जाते हैं हमारा जो one of the heart of this portfolio, वो है आपका मॉडरेट रिस्क, मीडियम रिस्क वाले पोर्टफोलियो। ये अपडेट करने से पहले यहाँ पे देख लीजिए, पिछले वीक जब बाजार गिरा भी था तो मॉडरेट पोर्टफोलियो बहुत आउट परफॉर्म किया था, बाजार से बहुत ही कम गिरा था, 0.8%। जो फॉलो करते हैं वो लोग जानते होंगे। तो इस वीक क्या है वो देख लेते हैं। ओके गुड, मॉडरेट पोर्टफोलियो में भी, ये मॉडरेट रिस्क पोर्टफोलियो में आप देख सकते हैं 2.4% जनरेट करके दिया है। उसमें भी आप ट्रांजैक्शन में देख सकते हैं, ये चारों फंड में दो, दो मार्च को हुआ है। कौन सा फंड आप फटाक से देख लेंगे।
फंड के नाम में अगर आएंगे तो एक्सिस ग्रोथ अपॉर्चुनिटी फंड है, Canara Robeco small cap fund है, आपका मीरा एसेट का इमर्जिंग ब्लू चिप फंड है और पराग पारिख का आपका फंड है, ठीक है। तो ये आपका मॉडरेट रिस्क वाले पोर्टफोलियो का है। मैं शायद एग्रेसिव वाला का फंड देखना भूल गया, वो मैं फंड आप लोगों को दिखा देता हूं। तो ये आपका हुआ है टोटल परसेंटेज 2.4%, तो आपका यहाँ पे मॉडरेट 2.4। तो ये देखिए, ये जो 2.4 हुआ था और पिछले वीक जब मार्केट बहुत ज्यादा गिरा था तब ये 0.8% ओनली गिरा था, तो बहुत ही आउट परफॉर्म किया है एज अ होल दो वीक में अगर आप बोल देंगे मॉडरेट वाले पोर्टफोलियो। अब आ जाते हैं कि फटाक से अगर मैं मिस कर गया हूं तो आपको दिखा देता हूं स्टॉक पोर्टफोलियो से जाने से पहले एग्रेसिव पोर्टफोलियो में क्या-क्या फंड्स है वो आप लोगों को मैं एक बार क्विकली दिखा देता हूं। यहाँ पे Axis multi cap fund, Canara small cap, PGIM mid cap, Parag Parikh tax saver. शायद मैं बोला हूं, फिर से एक पॉइंट मैं भूल गया क्योंकि एक्सिस मल्टी कैप फंड में अभी ये लोग फुल डिप्लॉय नहीं किए हैं अपने फंड को, ठीक है। अगर आप देखेंगे इसमें डेप्ट कैश थोड़ा सा ज्यादा है तो धीरे-धीरे ये करेगा, इसीलिए गिरते हुए मार्केट में कम गिरता है, ऊपर जाने में भी कम जाता है, तो इसके बारे में थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। और ये फंड को मैंने क्यों शामिल किया उसका फुल लॉजिक मेरा फर्स्ट वीडियो में है जब ये एग्रेसिव पोर्टफोलियो मैंने क्रिएट किया था। अब आ जाते हैं सबसे आ, मतलब मेन चीज जो स्टॉक पोर्टफोलियो मैं अपडेट करने वाला हूं। उससे पहले और एक आपका जो अनाउंसमेंट करना था वो मैं कर देता हूं। पहले तो ये अनाउंसमेंट आप सुन लिए होंगे, मतलब ये जो चीज मैं एक्सप्लेन कर दिया हूं ये कलर कोडिंग के बारे में। और एक जो मेन चीज है वो है, मैं जल्द ही आप लोगों का, मतलब मैं जानता हूं बहुत लोगों का बहुत क्वेश्चंस रहता है ये मार्केट सिनेरियो में, वो चाहे mutual fund का हो या फिर स्टॉक के लिए भी आप लोगों का मन में क्वेश्चन है, तो मैं लाइव आने वाला हूं आप लोगों के लिए। ये शायद मेरे मतलब जितने जब से मैं यूट्यूब चालू किया हूं ये मेरा फर्स्ट लाइव इंटरेक्शन होगा आप लोगों के साथ। आप लोग अपना क्वेश्चन को रेडी रखिएगा, लाइव सेशन में मुझसे इंटरेक्ट कर पाएंगे। यूट्यूब लाइव में मैं आ रहा हूं, वहां पे आप क्वेश्चन पूछ सकते हैं। उसका डिटेल्स में एक सेपरेट शॉर्ट वीडियो बना के आप लोगों को आज ही दे दूंगा कि उसका डिटेल्स क्या होगा, कब मैं लाइव में आने वाला हूं, क्या उसका पूरा ये रहेगा, सब कुछ मैं बोल दूंगा। लेकिन फ्री ऑफ कॉस्ट आप जितना भी क्वेश्चन है मुझसे पूछ पाएंगे। यूट्यूब में लाइव इंटरेक्शन होगा, बहुत ही बढ़िया है। मैं कल के लिए उसको प्लान कर रहा हूं, कल संडे भी है। अगर आप लोग कुछ प्रेफर्ड टाइम चाहता है, मैं शाम को या मतलब शाम के टाइम में करने का कोशिश कर करना चाहता हूं या फिर दोपहर को। मैं एक्चुअली आप लोग जिस टाइम ज़्यादा फ्री रहेंगे उस टाइम बोलिए। शाम को नौ बजे अगर हम करेंगे तो ठीक है, डिनर फिनर करके आराम से उसके बाद आप नौ बजे से बैठ सकते हैं, या फिर आ, सुबह को लंच करने के बाद मान लीजिए तीन बजे से या दो बजे से भी हम आ, सुबह को दो बजे हम बैठ सकते हैं दोपहर को। आप अपना टाइम वाइज लिखिएगा कमेंट सेक्शन में, मैं अभी वो फिक्स नहीं किया हूँ, मैं ज़रूर टाइमिंग और मैं कब आने वाला हूँ, कल कब आने वाला हूँ, संडे को ही आऊँगा, कब आने वाला हूँ, क्या डिटेल्स रहेगा, कौन सा चैनल में रहेगा, सब कुछ मैं वो वीडियो में बोल दूंगा। तो चलिए स्टॉक पोर्टफोलियो अपडेट कर लेता हूं, ये इंटरेस्टिंग रहेगा इस बार तो मतलब बहुत ही ज्यादा वोलेटाइल मार्केट रहा। तो स्टॉक पोर्टफोलियो मैं आप लोगों के साथ इस वीक चालू किया था, प्लीज स्टॉक का नाम मत देखिएगा, नाम देख के उसको एज अ टिप्स करके आप अगर करेंगे, फॉलो करेंगे तो कभी भी आप सीख नहीं पाएंगे। मान लीजिए मेरा तबीयत खराब होने की वजह से यूट्यूब में मैं थोड़ा सा दिन मतलब अनियमित हो गया, मैं कुछ दिन वीडियो नहीं डाल पाए, तो आप आपसे मैं जो जब यहाँ पे स्टॉक चूज करता हूँ, कौन सा टेक्निकल पॉइंट डिस्कस करता हूं, चार्ट में वो लेवल्स आए तो ही मैं लेता हूं। अगर फंडामेंटली भी अच्छा है, जो टेक्नो फंडा मेरा जो प्रोसेस है उसको मैं फॉलो करता हूं और वो कैसे होता है मैं पूरा एक्सप्लेन करने के बाद ही स्टॉक को चूज करता हूं। वो प्रोसेस के ऊपर ज्यादा आप ध्यान दीजिए, ठीक है। वो प्रोसेस एक बार सीख जाएंगे तो आप भी अपने लिए बहुत अच्छा स्टॉक ढूंढ पाएंगे, गिरते हुए बाजार में भी बहुत अच्छा क्वालिटी स्टॉक ढूंढ पाएंगे और लॉन्ग टर्म पोर्टफोलियो आप आराम से बना सक पाएंगे, ठीक है। तो इसीलिए एंट्री एग्जिट भी पॉइंट कर पाएंगे। तो प्रोसेस के ऊपर ज्यादा ध्यान दीजिए, ना कि स्टॉक एज अ टिप्स के हिसाब से इसको मत लीजिएगा, ठीक है। देखिए मेरा जो ये है तो 7.3% जो मार्केट को बहुत ही आउट परफॉर्म करने वाला है। तो ये एक लाख का पोर्टफोलियो जो मेरा क्रिटिक्स रहेगा वो लोग भी बोल सकते हैं सर आप तो एक लाख का पोर्टफोलियो करके किए थे, वहां पे तो आप 40% अभी कैश में है, 60% डिप्लॉयड है, तो एक लाख का ऊपर ही प्रॉफिट तो आ, मतलब कंसीडर करना चाहिए तो हाँ ना, तो, तो ये तो 7.3% नहीं होगा, ये तो फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड यानी एक लाख के ऊपर यानी 4.5% ही रिटर्न होता है, ठीक है। आप जैसे समझना चाहते हैं, यहाँ पे मैं प्रॉफिट दिखाने के लिए नहीं बैठा हूँ, यहाँ पे मैं प्रोसेस सिखाने के लिए बैठा हूँ, ठीक है। यहाँ पे कुछ मतलब मुझे कुछ मिल नहीं रहा है, तो इसलिए प्रोसेस के ऊपर ध्यान दीजिए, ठीक है। मैं as a as a equity fund जो भी डिप्लॉयड है उसका 7.3% एक वीक में आना भी बहुत है, लेकिन आप लोगों के लिए मैं 4.5% ही लिखूंगा क्योंकि मैं अभी 40% कैश में हूं, टोटल 1 लाख का नोशनल वैल्यू लेके मैं चल रहा हूं, तो आप लोगों के लिए मैं 4.5% ही लिखूंगा, 7.3% नहीं लिखूंगा। हालांकि मेरा stock portfolio as a stock as a whole 7.3% he return दिया है, जो कि बहुत ही जबरदस्त माना जाएगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं आप लोगों के सामने, तो थोड़ा सा जूम आउट करके मैं इस साइड ले आता हूँ, देख पाएंगे शायद, हाँ। तो ये आपका है, यहाँ पे देखिए ये नीचे शायद कट रहा है, ठीक है, ये निफ्टी फिफ्टी का है फर्स्ट वाला, उसके बाद निफ्टी मिड कैप का है, उसके बाद ये एग्रेसिव वाला है, ये एग्रेसिव वाला है, ठीक है, ये आपका मॉडरेट वाला है, ये आपका कंजर्वेटिव वाला है और ये आपका इंडेक्स वाला है और ये जो है आपका स्टॉक वाला है। 7.3 एक्चुअल था, मैं एज अ होल मैं सिर्फ 4.5 ही रखा क्योंकि रिटर्न यहाँ पे मेन बात नहीं है, मेन है कौन स्टॉक। अभी कौन सा स्टॉक मेरे पोर्टफोलियो में है फटाक से दे, बोल देता हूँ। और, और स्टॉक वाले के लिए मैं कल एक वीडियो लाने वाला हूं जहां पे मैं ये 40% कैश में एक स्टॉक को मैं देख रहा हूं वॉच लिस्ट में, शायद वहां पे मैं डाल सकूं, मतलब नेक्स्ट वीक में वहां पे मेरा इन्वेस्ट करने का प्लान है, उसके बारे में डिस्कशन रहेगा, तो वो वीडियो जरूर देखिएगा, ठीक है। वो आने वाला है और उसमें ब्लू वाला वो बॉक्स रहेगा तो आपको मालूम पड़ जाएगा। तो क्या है देखिए, भारती एयरटेल, सीडीएसएल, सिप्ला, सिप्ला तो आ, प, मतलब पिछले डे में देखिए 5% से भी ज्यादा रिटर्न दिया है एक दिन में। हाँ मैं जूम कर दिया। और उसके बाद हिंदुस्तान यूनिलीवर हम लोग बहुत अच्छा लेवल्स में एंट्री किए हैं, एंट्री करने का कारण भी मैं आप लोगों के साथ शेयर किया था। Infosys, Reliance, State Bank of India, State Bank of India में भी क्यों निवेश किया वो भी मैं बताया। एचडीएफसी बैंक, बहुत सारा बैंक का ऑप्शन था क्यों, बट क्यों एसबीआई वो भी मैं टेक्नो फंडा की तरह आप लोगों के साथ मैं डिस्कस किया था, कौन सा लेवल अट्रैक्टिव है वो सब। सन फार्मा वो भी बहुत अच्छा परफॉर्म किया, आ, अच्छा आ, मतलब ये एक वीक में आउट परफॉर्म किया है। और सीडीएसएल तो बहुत जबरदस्त रिटर्न दिया है, सबसे ज्यादा दो दिन में शायद मतलब दस, टेन टू फिफ्टीन परसेंट बढ़ गया था, अच्छा है। इसके साथ बीएसई और एक जो स्टॉक है वो भी बढ़ गया है, वो भी मेरा रडार में था, लेकिन वो अगर नीचे मुझे मिले तो, तो ही लूंगा, मैं चेज करने वालों में से नहीं हूँ, स्पेशली ट्रेडिंग नहीं, ये इन्वेस्टमेंट पोर्टफोलियो है। लेकिन इन्वेस्टमेंट पोर्टफोलियो में निवेश करके भूल जाना नहीं है, मेरा थ्योरी कंप्लीटली डिफरेंट है। अगर कोई कोई स्टॉक मुझे बहुत अच्छा रिटर्न दे दिया है शॉर्ट टाइम में, मीडियम टर्म में, तो मैं उसको प्रॉफिट बुक भी करूंगा। आप जानते हैं मेरा पॉलिसी क्या है, यहाँ पे हम लोग पैसे कमाने के लिए आए हैं, यहाँ पे कोई स्टॉक के साथ या कोई एक mutual fund के साथ प्यार मोहब्बत करके आजीवन उसके साथ बिताना है, शादी करके, ऐसा नहीं है, ठीक है। इस, इसके लिए हम लाए हैं पैसा कमाने के लिए। हमारा पैसा अगर जल्दी बन जाए तो ठीक है, गुड बाय, प्रॉफिट बुक करके बैठो, नेक्स्ट कोई जो मार्केट जो अपॉर्चुनिटी देगा उसमें कंसंट्रेट करो, यही फंडा है, तो ठीक है। अ, तो चलिए ये चार फंड के लिए मैं बोल दिया, जो चार मेरा अ, मतलब पोर्टफोलियो चल रहा है और एक स्टॉक पोर्टफोलियो सब आप जान गए हैं। ये आपका मेन अभी जो अगर निष्पक्ष निकाले तो यही है स्टॉक, ठीक है, डायरेक्ट स्टॉक, इसमें रिस्क भी है। देखिए एक कुछ कुछ वीक आपको दिखेगा ये नेगेटिव में भी गया है, तो ऐसा भी होगा, तो बट ये ओवरऑल आपका परफॉर्मेंस है। आप लोग जरूर लिखिएगा कमेंट बॉक्स में आपका परफॉर्मेंस पोर्टफोलियो का कैसे है। और ये मेरा प्रयास अगर अच्छा लग रहा है आपको, आप लोग को कुछ सीखना लाइव मिल रहा है, कुछ मिल रहा है प्रैक्टिकली, तो प्लीज वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा अपने कोलीग और फ्रेंड लोगों के साथ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।